हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टार परिवार में स्वागत है। आज हम कक्षा दसवीं त्रैमासिक परीक्षा का पेपर हिंदी का बताएंगे। बिल्कुल सौ परसेंट असली पेपर है, आप इसमें से मिला सकते हैं आपने कितना पेपर किया है। देखिए यहाँ पर आपको पेपर के बारे में बताया गया। पहला प्रश्न निकाल लीजिए अपने पेपर में। देखिए सही विकल्प का चयन करना, यही प्रश्न आया होगा। और सबसे पहला विकल्प होगा नई कविता के कवि कौन है। इसमें आपको बतानी थी कि नई कविता के कवि कौन है। चार ऑप्शन दिए थे, पहला था महादेवी वर्मा, दूसरा सुमित्रानंदन पंत, तीसरा रघुवीर सहाय और चौथा सूरदास। तो इसका सही आंसर क्या था? रघुवीर सहाय, सा नंबर इसका सही आंसर था। फिर व्याधि शब्द का अर्थ पूछा था। व्याधि शब्द का अर्थ क्या होता है? रोग होता है। तो इसका सही आंसर बा हो जाएगा, दूसरे का बा है। फिर तीसरा ऑब्जेक्ट देखिए, तीसरा विकल्प क्या है? आलंबन और उद्दीपन का संबंध है। आलंबन और उद्दीपन का संबंध है किससे है? यह है जो किससे है आलंबन और उद्दीपन का संबंध? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नंबर द, विभाव से इसका संबंध है। अब चौथा ऑब्जेक्ट देखिए, नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन लगाता था? तो नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन ने लगाया था? पहला इसका सही आंसर कैप्टन, कैप्टन है जो नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगाता था। तो इसका चौथे का आ सही है। पांचवा देखिए, निश्चय शब्द का संधि है। निश्चय शब्द है जो इसमें बताना आपको कौन सी संधि है। आपने संधि विच्छेद पढ़े होंगे। तो निश्चय में कौन सी संधि होती है? तो निश्चय में आपकी विसर्ग संधि आएगी, विसर्ग संधि यानी बा नंबर का ऑप्शन होगा। अब देखिए छठवां प्रश्न है, छठवां विकल्प क्या है? लेखक बचपन में अपने पिताजी के साथ खेल खेला करते थे। बताना है कौन सा खेल खेलते थे। ऑप्शन है कबड्डी का, ऑप्शन बा क्रिकेट का, ऑप्शन सा है खो खो का, या ऑप्शन दा है कुश्ती का। तो वे अपने पिताजी के साथ बचपन में कौन सा खेल खेलते थे? कुश्ती का। तो यह इसका सही आंसर हो जाएगा, छठवें का दा है। इस तरह से आपको पूरे विकल्प करने थे, बिल्कुल रियल पेपर है, आपको इस तरह से हल करना था। दूसरा प्रश्न देखिए, रिक्त स्थान में सही विकल्पों का चयन करना, खाली स्थानों को भरना है। पहला प्रश्न क्या, परशुराम ने खाली स्थान की भुजाएं काटी थी। किसने किसकी काटी थी? सहस्त्रबाहु की। सहस्त्रबाहु इसका सही आंसर है। कविता की रचना की विधान को खालिस्तान कहते हैं। कविता के रचना विधान को क्या कहते हैं? छंद कहते हैं। प्रबंध काव्य के खालिस्तान भेद होते हैं। प्रबंध काव्य के कितने भेद होते हैं? दो। और बाल गोविंद भगत पाठ की विधा है। बाल गोविंद भगत पाठ की विधा कौन सी है? यह रेखा चित्र है। समास के खालिस्तान प्रकार होते हैं। समास के सभी जानते हैं छह प्रकार होते हैं, जिसमें कितना भरना था आपको? छह। और छठवां प्रश्न पूछा गया था कि गैंगटॉक यानी गंतोक का अर्थ है खालिस्तान है, तो इसका क्या हो जाएगा? इसका है पहाड़। गंगटोक का अर्थ क्या है? पहाड़। तो इसका सही आंसर पहाड़ है। तो इस तरह से आपको खालिस्तान भरनी थी, बिल्कुल सही आपको बताए जा रहे हैं। तीसरा प्रश्न देखिए, सही जोड़ी बनाकर लिखिए। इसमें आपको क्या करना है, आपको सही जोड़ियाँ बनानी है। जैसे सूर्य के पद, इसकी आप इसे किससे मिलाएँगे? भ्रमर गीत से। सूर्य के पद की आपको भ्रमर गीत से मिलाना है। काव्य की आत्मा किसे कहा जाता है? रस को। नगर पालिका का कार्य, नगर पालिका का कार्य क्या है? सड़कें पक्की करवा देना। कलम का जादूगर, कलम का जादूगर किसकी रचना है? राम वृक्ष बेनीपुरी। आँखें चुराना, आँखें चुराना यानी नजरें बचाना। और देहाती दुनिया, देहाती दुनिया का क्या हो जाएगा? पहला आंचलिक उपन्यास। तो ऐसी आपको जोड़ी मिलानी थी। अब देखते हैं चौथा प्रश्न, प्रश्न क्रमांक चौथा। इसमें क्या करना है? एक वाक्य में उत्तर देना है, एक वाक्य में आपको उत्तर देनी है। पहला प्रश्न क्या है? कवि किसका स्वप्न देखकर जाग गया? दूसरा प्रश्न क्या है? चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएँ होती हैं? चौपाई के प्रत्येक चरण में आपको मात्राएँ बतानी कितनी कितनी होती हैं, तो इसके प्रत्येक चरण में कितनी कितनी मात्रा होती है? सोलह सोलह मात्राएँ होती हैं। इस तरह से आप इसका आंसर लिखेंगे। तीसरा प्रश्न क्या है? मुख एवं छाती के ऊपरी भाग की बनाई गई आकृति को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं इसको? बसट कहा जाता है। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा? बसट। चौथा प्रश्न देखिए, मुहावरा क्या है लिखिए। इसमें आपको मुहावरे की परिभाषा बतानी थी, आप सभी ने पढ़ी होगी, वह लिखना है। मुहावरा जैसे लिखेंगे आप, किसी भाषा की अभिव्यंजना की विशिष्ट रूप को जब क्या कहते हैं, मुहावरा कहते हैं। या फिर आप यह भी लिख सकते हैं इसकी परिभाषा में, दूसरी परिभाषा यह भी है, जब कोई वाक्यांश समान अर्थ को छोड़कर, सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करता है तो उसे क्या कहते हैं, मुहावरा कहा जाता है। समझ गए? तो यह आपको मुहावरा की परिभाषा लिखनी है। पांचवा प्रश्न क्या है, संधि कितने प्रकार की होती हैं। इसमें आपको बताना है कि संधि के कितने प्रकार होते हैं। सभी जानते हैं संधि कितने प्रकार की होती हैं, तीन प्रकार की। अब छठवां प्रश्न क्या है, जब भोलानाथ चूहे के बिल में पानी डाल कर आया तब उसकी माँ क्या कर रही थी। बताना है कि उसकी माँ क्या कर रही थी जब भोलेनाथ ने भोलानाथ ने चूहे के बिल में पानी डाला। तो इसका क्या आंसर है, चावल साफ कर रही थी। तो भोलेनाथ भोलानाथ चूहे के बिल में पानी डाल कर आया तब उसकी माँ चावल साफ कर रही थी। तो इसका आंसर क्या है, चावल साफ कर रही थी। अब पांचवा प्रश्न देखिए, सत्य असत्य बतानी है, सत्य असत्य आपको बतानी है। देखो पहला क्या है, साधु संत बालकों के दोष नहीं देखा करते, यह कैसा है, सत्य है। दूसरा प्रश्न क्या है, रस के चार प्रकार होते हैं, यह असत्य है, रस के चार प्रकार नहीं होते, रस के चार अंग होते हैं।
तीसरा प्रश्न क्या है? हालदार साहब हालदार साहब हर पंद्रहवें दिन कंपनी के काम के संबंध में उस कस्बे से गुजरते थे, तो यह कैसा है? सत्य है। फिर चौथा प्रश्न क्या? लोकोक्ति का अर्थ लोक में प्रचलित उक्ति, बिल्कुल सत्य है। पांचवा प्रश्न क्या है? भोलानाथ के पिता फूल के कटोरी में उसे गोरस भात सान कर खिलाते थे, यह भी सत्य है। और छठवां प्रश्न क्या है? राब्ता राब्ता का अर्थ रास्ता है, तो यह कैसा है? असत्य। राब्ता राब्ता का अर्थ रास्ता नहीं है, तो यह इसका असत्य हो जाएगा। तो आपको सत्य असत्य आपने देख लिए। अब देखो छठवां प्रश्न, यहाँ से आपको दो दो नंबर के प्रश्न बनने लगे। पहला प्रश्न क्या है? प्रगति काल की कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो आपने पढ़ी होंगी प्रगति काल की दो विशेषताएं। आपसे हम फिर से कह रहे हैं, प्रगति काल, छायावाद की रचनाएं, छायावाद की विशेषताएं, ये सब आप बिल्कुल याद कर लीजिए। आपसे परीक्षा में, वार्षिक परीक्षा में एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। यहाँ पर किसी का एक जीवन परिचय याद कर लीजिए, जैसे तुलसीदास का ही कर लीजिए, तुलसीदास और जयशंकर प्रसाद, इनका ज़्यादातर पूछा जाता है। तो तुलसीदास और जयशंकर प्रसाद दोनों का जीवन परिचय याद कर लीजिए। दो रचनाएं, कला पक्ष। आठवां प्रश्न क्या था? उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? तो यह आपसे आंसर बन गया होगा। फिर आपने नौवां प्रश्न, स्मृति का पाथेय बनाने से कवि जयशंकर प्रसाद का क्या आशा है? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद करके जाना है। तो इस तरह से आपको इनकी महाकाव्य, महाकाव्य की दो विशेषताएं, यह भी आपको याद करना। महाकाव्य खंडकाव्य में अंतर भी याद कर लेना, बहुत कई बार प्रश्न पूछा गया है। रस की परिभाषा, अलंकार, ये सब आपको पढ़ लेना है। हिंदी में आप इतना ही कर लीजिए। और यहाँ पर देखो क्या लिखा है, राम वृक्ष बेनीपुरी और स्वयं प्रकाश, दोनों का क्या लिखना है, इनका जीवन परिचय, दो दो रचनाएं बतानी थी और भाषा शैली लिखनी थी। तो इस तरह से आपको इसमें कर लेना। और इस पेपर में आपको जो भी क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, मैं अथवा सुनना प्रश्न को भी और उनके अथवा वाले प्रश्नों को, दोनों को अपनी कॉपी में लिख लेना है और उनको पूरा याद कर लेना है। यहाँ पर आपको जो पंक्तियाँ दी गई इनकी व्याख्या भी कर लेनी है और उनको अच्छे से याद कर लेना है, ताकि आपसे जो वार्षिक परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे पूरी तरह से बने। आपको इसी पेपर से ज़्यादातर प्रश्न है जो वार्षिक परीक्षा में देखने को मिलेंगे, तो आपको इस पेपर को पूरा याद कर लेना है। और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।